नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नीति आयोग के साथ cm Hemant की नहीं हो पाई मीटिंग। नीति आयोग की टीम Jharkhand दौरे पर है। इस दौरान बुधवार को राज्य के आला अधिकारियों की बैठक हुई। होटल रेडिसन ब्लू में हुई इस बैठक में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह सहित कई अधिकारी मौजूद थे। इस दौरान नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी के समक्ष राज्य में चल रही केंद्रीय योजनाओं के बारे में जानकारी दी गई। वहीं राज्य में सुखाड़ की स्थिति पर भी बैठक में चर्चा हुई। राज्य सरकार की ओर से रिपोर्ट भी आयोग के समक्ष रखा गया। बता दें, Jharkhand दौरे के क्रम में नीति आयोग की टीम पहले दिन बैठक के बाद जमशेदपुर के लिए रवाना हुई, जहां एक्सएलआरआई में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत करनी है। नीति आयोग की टीम में नीरज सिन्हा, राकेश रंजन आदि शामिल हैं। दो दिवसीय इस दौरे में नीति आयोग की टीम के साथ मुख्यमंत्री के साथ भी बैठक होनी थी, मगर यह स्थगित हो गई है। Jharkhand में तेजी से फैल रहा डेंगू, रिम्स में चौदह संक्रमित भर्ती। राजधानी Ranchi में डेंगू का कहर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। बता दें, पिछले एक माह से डेंगू के मरीज मिल रहे हैं। रिम्स के डेंगू वार्ड में फिलहाल चौदह संक्रमित मरीज भर्ती हैं, जिनमें से तीन मरीज Ranchi के हैं। Ranchi के मरीज ओरमांझी, रातू रोड के इंद्रपुरी और लालपुर इलाके के रहने वाले हैं। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के दो, गया के एक मरीज के अलावा पलामू के चार, धनबाद के एक, लोहरदगा, लातेहार और रामगढ़ के एक एक मरीज इलाज के लिए रिम्स के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती हैं। बता दें, सभी मरीजों का मेडिसिन विभाग के डॉक्टरों की देखरेख में इलाज किया जा रहा है। सभी मरीजों के प्लेटलेट में कमी है। Jharkhand में धान खरीद दर दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल। इस बार किसानों को धान खरीद पर बोनस के रूप में प्रति क्विंटल दस रुपये देने की तैयारी है। इसके बाद किसानों को प्रति क्विंटल धान की बिक्री पर दो हज़ार पचास रुपये दिया जाएगा, जिसमें दो हज़ार चालीस रुपये प्रति क्विंटल धान खरीदारी पर केंद्र सरकार देगी, जबकि राज्य सरकार की ओर से दस रुपया बोनस दिया जाएगा। बता दें, पिछली बार बोनस एक सौ दस रुपया दिया गया था। पहले से ही बोनस की रकम लगातार कम की जा रही है। केंद्र सरकार के दिशा निर्देश पर राज्य सरकार बोनस देने की परंपरा को समाप्त करने की ओर है। केंद्र का कहना है कि दूसरे राज्यों में जहां बोनस की परंपरा नहीं है, वहां की तुलना में Jharkhand में बोनस देने के एक रूपता नहीं रहती है, जिससे बिचौलियों का अधिक लाभ मिलता है। इसलिए सभी राज्यों में धान खरीद पर बोनस नहीं दिया जाए। Jharkhand में मालगाड़ी दुर्घटनाग्रस्त, तिरपन डिब्बे बेपटरी। Jharkhand में मालगाड़ी के दुर्घटनाग्रस्त होने की खबर है। बता दें, पूर्व मध्य रेलवे की तरफ से दी गई आधिकारिक जानकारी के मुताबिक धनबाद मंडल के कोडरमा और मानपुर रेलवे खंड के बीच गुरपा स्टेशन पर कोयले से लदी मालगाड़ी के तिरपन पटरी से उतर गए हैं।
गनीमत रही कि दुर्घटना में कोई हताहत नहीं हुआ है। घटना बुधवार सुबह छह बजकर चौबीस मिनट की है। बता दें, पूर्व मध्य रेलवे ने बताया कि दुर्घटना की वजह से अप एवं डाउन लाइन पर रेल यातायात बाधित हुआ है। इधर घटना की जानकारी मिलते ही बरवाडीह, गया, गोमो और धनबाद रेलवे स्टेशन के अधिकारियों की टीम राहत यान के साथ घटनास्थल पर पहुंच चुकी है। कोयला लदी मालगाड़ी के दुर्घटनाग्रस्त डिब्बों को पटरी से हटाकर आवागमन शुरू करने का प्रयास किया जा रहा है। लंपी वायरस में संजीवनी बनी फिटकिरी। कोरोना संक्रमण के दौरान सैनिटाइजर के महत्व से पूरी दुनिया वाकिफ है। न जाने इसने कितने लोगों को संक्रमण से दूर रखा है। अब गोवंशियों को लंपी वायरस से बचाने के लिए फिटकिरी इसी तरह संजीवनी का काम कर रही है। बता दें, गोवंशियों के भोजन में फिटकिरी का प्रयोग किया जा रहा है। फिटकिरी से नहलाया भी जा रहा है। इसके खाने में मेडिकेटेड देसी नुस्खे प्रयोग किए जा रहे हैं। केंद्र सरकार के राष्ट्रीय पशुधन मिशन के तहत देसी नुस्खे बताए जा रहे हैं। गोवंशियों को लंपी वायरस से बचाने के लिए खटाल संचालक और गौशाला प्रबंधन मेडिकेटेड आहार दे रहे हैं। बता दें, जिले के तीन बड़े गौशाला कतरास, मटकुरिया और बस्ता कोला में गोवंशियों के आहार में परिवर्तित किया गया है। बस्ता कोला गोवंशी के मैनेजर दीपक कुमार बताते हैं कि गोवंशियों को आटा, हल्दी, काली मिर्च, सेंधा नमक आदि से मिश्रित रोटी खिलाई जा रही है। Jharkhand सरकार निर्यात नीति और फार्मा पॉलिसी करेगी लागू। Jharkhand सरकार इस वर्ष के अंत तक निर्यात नीति और फार्मा पॉलिसी को लागू कर सकती है। इससे संबंधित प्रस्ताव को अंतिम रूप देने की तैयारी की जा रही है। वहीं फूड व टेक्सटाइल पॉलिसी को पुनः अवधि विस्तार देने को लेकर मंथन हो रहा है। सूत्रों की माने तो नवंबर माह में होने वाली बैठक में निर्यात नीति का प्रस्ताव भी आ सकता है। आने वाले दिनों में फल, फूल और सब्जी के निर्यात को भी बढ़ावा दिया जाएगा। इसकी भी उद्योग विभाग तैयारी कर रहा है। बताया गया है कि नई निर्यात नीति में प्रावधान किया जा रहा है कि Jharkhand में कोई उद्योग यदि निर्यात करता है तो उसे राज्य सरकार अवश्य सेवा घोषित करेगी। इस नीति को Jharkhand इंडस्ट्रियल एक्सपोर्ट पॉलिसी नाम दिया जाएगा। वहीं निर्यात नीति में सरकार ने प्रावधान किया है कि निर्यात करने वाले उद्योगों को ऋण राशि में पाँच प्रतिशत सूद की दर से पाँच वर्ष तक छूट दी जाएगी। गोलबंद हो रहे कुर्मी, सांसद घेरने की तैयारी। एसटी में शामिल करने की मांग को लेकर Jharkhand के कुर्मी गांव-गांव गोलबंद होने लगे हैं। हर गांव से चुने हुए प्रतिनिधि अपने अपने क्षेत्र से दिल्ली कूच करने की तैयारी कर रहे हैं। बता दें, पिछले दिनों टोटेमिक कुर्मी और कुर्मी विकास मोर्चा ने फैसला लिया है कि 12 दिसंबर को अपनी मांगों को लेकर राज्य के कुर्मी सांसद का घेराव करेंगे। इसमें बड़ी संख्या में कुर्मी समाज के लोग शामिल होंगे। कुर्मी विकास मोर्चा के नेता शीतल ओहदार ने बताया है कि दो महीने पहले कोल्हान से सटे बंगाल, उड़ीसा के कुर्मी भी इस आंदोलन में शामिल हुए थे।
पारा शिक्षकों के आश्रितों को अनुकंपा पर योग्यता के अनुरूप नियुक्ति। राज्य के पारा शिक्षकों के आश्रितों को अनुकंपा पर नौकरी देने के शर्त में सरकार बदलाव करेगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने विभागीय अधिकारियों को इस संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने को कहा है। इसके अलावा शिक्षकों को ईपीएफ का भी लाभ देने, शिक्षक कल्याण कोष के गठन की प्रक्रिया पूरी करने का भी निर्देश दिया है। उक्त विषयों का प्रस्ताव Jharkhand शिक्षा परियोजना कार्यकारिणी परिषद की बैठक में रखने को कहा गया है। इस वर्ष फरवरी में पारा शिक्षकों के लिए सेवा शर्त नियमावली बनाई गई थी। शिक्षक इसके शर्तों में बदलाव की मांग कर रहे थे। बता दें, Jharkhand सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली 2021 के अनुसार पारा शिक्षकों के कार्य अवधि में मृत्यु होने की स्थिति में शिक्षक की अर्हता पूर्ण करने पर मृतक के एक आश्रित को अनुकंपा का लाभ देय होगा। Jharkhand में मर्ज किए गए स्कूलों को दोबारा खोलने की तैयारी। Jharkhand के तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास की सरकार ने राज्य के पैंसठ सौ स्कूलों को मर्ज किया था, लेकिन राज्य सरकार अब उनको दोबारा खोलने की तैयारी कर रही है। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसे लेकर जिलों से भी रिपोर्ट मांगी है। सभी उपायुक्तों से आवश्यकता के आधार पर स्कूलों को फिर से खोलने के लिए कहा गया है। बता दें, मर्ज किए गए स्कूलों की जानकारी जुटाई तो पता चला है कि अधिकतर स्कूल भवन उपयोग के लायक बचे ही नहीं है। कई स्कूल भवनों पर अवैध कब्जा भी हो चुका है। वहीं कई भवनों में खटाल खोल दिए गए। वहीं कई भवन जुआरी और शराबियों का अड्डा बन चुका है। तत्कालीन सरकार ने जिन प्राथमिक व मध्य विद्यालयों को मर्ज किया था, इनमें न्यूनतम दो कमरे व अधिकतम चार से पाँच कमरों वाले स्कूल शामिल हैं। Ranchi हटिया से चलने वाली कई ट्रेनें के रूट बदले। Ranchi से पटना जाने वाली जनशताब्दी एक्सप्रेस का समय बदल दिया गया है। बता दें, बुधवार को यह ट्रेन अपने समय से तीन घंटे विलंब से रवाना होगी। ट्रेन दिन में दो बजकर पच्चीस मिनट पर रवाना होती है, लेकिन यह ट्रेन शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर रवाना होगी। वहीं Jharkhand की राजधानी Ranchi के और हटिया स्टेशन से खुलने वाली कई ट्रेनों के मार्ग बदल दिए गए हैं। इसमें दो जीरो आठ तीन नौ Ranchi नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस भी शामिल है। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से बताया गया है कि पूर्व मध्य रेलवे के गोमो एवं मानपुर रेलखंड पर मालगाड़ी के बेपटरी होने की वजह से लिंक रेक परिवर्तित मार्ग से चल रही है। राष्ट्रीय बाल विज्ञान प्रदर्शनी में Jharkhand से एक भी प्रतिभागी नहीं। एनसीईआरटी की ओर से आयोजित राष्ट्रीय बाल विज्ञान प्रदर्शनी 2022 में इस वर्ष Jharkhand की भागीदारी शून्य है। बता दें, 24 जिले के किसी भी स्कूल से बाल वैज्ञानिक का चयन नहीं हुआ। प्रतियोगिता 22 से 27 नवंबर तक गुवाहाटी में होगी। प्रतियोगिता का आयोजन एनसीईआरटी के विज्ञान एवं गणित विभाग की ओर से किया गया है। इस वर्ष देश भर से कुल 143 बाल वैज्ञानिकों के प्रोजेक्ट का चयन किया गया। इस सूची में Jharkhand से एक भी प्रतिभागी शामिल नहीं है।
Jharkhand में राजस्व कर्मियों की हड़ताल जारी रहेगी। राज्य में 40 दिनों से चल रही राजस्व उप निरीक्षकों की हड़ताल समाप्त होती नहीं दिख रही है। कुल मिलाकर मुख्य रूप से ग्रेड पे बढ़ाने पर मामला अटक रहा है। ऐसे में हड़ताल खिंचाती जा रही है। इसका असर आम लोगों और विद्यार्थियों पर पड़ रहा है। राजस्व कर्मी अपनी ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल कर रहे हैं। उनका कहना है कि सारी मांगों पर पूर्व की सरकार के समय में समझौता हो गया था, पर उसे लागू नहीं किया गया था। ऐसे में अब नई सरकार के समक्ष सारी मांगें रखी गई है। सरकार के समक्ष राजस्व उप निरीक्षकों का ग्रेड पे बढ़ाकर चौबीस सौ रुपये करने की मांग रखी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.